अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। कल गोल्ड का जब हम वीडियो बना रहे थे तो 1717, 1716 के आसपास चल रहा था। 1718 के आसपास रेजिस्टेंस था हमारा। मैंने बताया भी था आपको कि जब तक शायद आप वीडियो देखो तो रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाए, और थोड़ी देर के बाद रेजिस्टेंस ब्रेक भी हो गया। 1718 के बाद तकरीबन 1723-24 के हाइज बनाए, मोर और लेस एक फेक ब्रेकआउट आया, एक अच्छी देर सस्टेन किया, बट वापस से रिवर्स हो गया मार्केट और लोज बनाए 1705 के। 1705 के लोज तब बने जब गोल्ड लोज पे था और डॉलर इंडेक्स भी लोज पे था। तो आजकल डॉलर इंडेक्स नीचे जाए कि ऊपर जाए, गोल्ड को कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, वो अपनी ही धुन में मस्त है। मोर और लेस एक डेढ़ महीना और ऐसा चल सकता है जब तक इंटरेस्ट रेट स्टेबलाइज नहीं होंगे। स्टेबलाइज का मतलब है 25 से 50 बीपीएस की रेंज में जब हाइक शुरू होंगे तब मार्केट थोड़ा सा ज़्यादा स्टेबलाइज होगा। अभी तकरीबन 75 और 100 बीपीएस की बात चल रही है। अभी next week जो है फेड की मीटिंग होगी, उसमें पता चल जाएगा कि कितना रेट हाइक होने वाला है। मोर और लेस 75 या 100 बीपीएस यानी 1% के आसपास का रेट हाइक हो सकता है। जब तक इतने बड़े-बड़े रेट हाइक चलते रहेंगे तब तक मार्केट में ऐसे ही वॉलेटिलिटी बनी रहेगी। बट I think एक या मैक्सिमम दो बड़े रेट हाइक्स और आ सकते हैं, because already fade बहुत तेज़ी से रेट बढ़ा रहा है और ऑलरेडी रिसेशन का खतरा शुरू हो चुका है। तो एक महीना और मैक्सिमम हमें ये वॉलेटिलिटी झेलनी पड़ेगी, उसके बाद इंशाल्लाह थोड़ी मार्केट स्टेबलाइज होनी चाहिए। बाकी अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो लाइक करके वीडियो आगे बढ़ाएगा। चार्ट्स पे चलते हैं, चार्ट्स पे देख लेते हैं मार्केट में आज क्या चल रहा है, मार्केट का ट्रेंड क्या है, रेजिस्टेंस क्या है, सपोर्ट क्या है। बाकी mcx के लेवल्स मैं आपको दे दूंगा कम्युनिटी पोस्ट में, अगर मार्केट नहीं खुली है अभी तक तो। चलिए चलते हैं चार्ट्स पे।
ये है गोल्ड, 1707 डॉलर के आसपास चल रहा है, पाँच साढ़े पाँच के आसपास के लोज बने हैं। कल ये देखो 1718 के आसपास का मस्त हाई बनाया, 1718 के ऊपर कैंडल भी बनाया, एक अच्छा बहुत अच्छा ब्रेकआउट था। Even dollar index was down, but फिर भी गोल्ड को शर्म नहीं आई और क्रैश हो गया। एनीवेज अभी फ़िलहाल 1707 डॉलर के आसपास चल रहा है। 1724 से जब 1705 के आसपास के लोज बनाए हैं तो ट्रेंड भी वापस से चेंज हो गया है, पॉजिटिव से वापस से नेगेटिव हो गया है। आज यूरोप की सीपीआई यानी इन्फ्लेशन नंबर्स हैं 2:30 बजे दोपहर को। अगर कुछ भी खास रहेगा तो मैं आपको पोस्ट कर दूंगा Telegram और Twitter पे। Telegram Twitter पे आप नहीं हो मेरे तो फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है सारे के सारे। चलिए आज का रेजिस्टेंस और आज का सपोर्ट गोल्ड में क्या है देख लेते हैं।
सत्रह सौ डॉलर का सपोर्ट है आज। सत्रह सौ डॉलर ब्रेक करता है और सस्टेन करता है तो सोलह सौ नब्बे तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है सत्रह सौ पंद्रह, सेवनटीन फिफ्टीन, इसके ऊपर जाके सस्टेन करता है तो सत्रह सौ पच्चीस और सत्रह सौ चालीस तक जा सकता है। फिलहाल वीक जोन में है गोल्ड, तो रखिएगा ख्याल। कल हमारा स्टॉप लॉस भी लगा था एक कॉमेक्स का, mcx में भी हम लॉस में निकले because of this fake breakout. अभी फ़िलहाल चल रहा है silver, यह है silver का चार्ट। कल हमारे कॉल के बाद हाइस बनाया उन्नीस डॉलर एक सेंट का, उसके बाद लोज बना दिए भाई साहब अट्ठारह उनसठ का, हमारा सब स्टॉप लॉस क्लिक हो गया। कल mcx में तो हम सौ पॉइंट में ही निकल गए थे because साढ़े ग्यारह की क्लोजिंग थी। कॉमेक्स में हमारा स्टॉप लॉस लगा है। अभी फ़िलहाल अठारह तिरसठ चौंसठ चल रहा है। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है, आइए देख लेते हैं। 1885, अट्ठारह पिचासी का रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो तकरीबन उन्नीस डॉलर दस सेंट वापस से जा सकता है। कल उन्नीस डॉलर के ऊपर का हाई बनाया बट सस्टेन नहीं किया। सपोर्ट है 1845 का, इसके नीचे जाके सस्टेन करता है तो 1820 और 18 डॉलर तक जा सकता है। फिलहाल गोल्ड और silver दोनों के दोनों वीक जोन में है। अब आते हैं ऑयल पे। यह है crude oil, 102 डॉलर के आसपास चल रहा है, एक अच्छी पॉजिटिव जोन में है। आज का रेजिस्टेंस, आज का सपोर्ट क्या है, आइए देख लेते हैं। सौ डॉलर चालीस सेंट का सपोर्ट है, इसके नीचे जाता है और सस्टेन करता है तो तकरीबन निन्यानवे डॉलर और सत्तानवे डॉलर तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है चार डॉलर बीस सेंट का, इसके ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो एक सौ पाँच और एक सौ छः डॉलर तक जा सकता है। फिलहाल crude oil ही एक ऐसी कमोडिटी है जो पॉजिटिव जोन में है। बायर्स की बायर्स की जो आस है इसी पे बनी हुई है। चलिए आते हैं यूरो पे। यह है यूरो और यह है कल के लेवल। आप भी देख सकते हो कि अच्छी एक तेज़ी आई है। डॉलर इंडेक्स ने इसको ज़्यादा परेशान नहीं किया, नहीं तो कल जिस तरीके से गोल्ड गिरा है उस तरीके से मुझे लग रहा था कहीं यूरो को भी ना गिरा दे डॉलर इंडेक्स के साथ, बट फॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हुआ। अभी फ़िलहाल 133 के आसपास चल रही है। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देख लेते हैं क्या क्या है। 90 का सपोर्ट है, इसके नीचे जाता है और सस्टेन करता है तो 40 और इवन वन डॉलर तक जा सकता है, यानी एक डॉलर की कीमत एक, एक यूरो की कीमत एक डॉलर के बराबर भी हो सकती है अगर ये 90 ब्रेक हुआ तो। रेजिस्टेंस है 180 का, यानी यहाँ का, इसके ऊपर जाके सस्टेन करता है तो 220 और 250 तक जा सकता है। फिलहाल यूरो पॉजिटिव जोन में है तो रखिएगा ख्याल। अब आते हैं ब्रिटिश पाउंड पे।
यह है ब्रिटिश पाउंड और यह है कल के लेवल 1950 रेजिस्टेंस था, टूट के उसके बाद तकरीबन 2033 तक चला गया था। एक अच्छी पॉजिटिविटी आई कल। अभी फ़िलहाल पॉजिटिव जोन में ज़रूर है। आज का रेजिस्टेंस, आज का सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। 1910, 1910 का सपोर्ट है, इसके नीचे जाता है और सस्टेन करता है तो 1860 और 1820 तक जा सकता है। 2020 का रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर जाके सस्टेन करता है तो 2060 और 2100 तक जा सकता है। फिलहाल यूरो पॉजिटिव जोन में ही है, तो रखिएगा ख्याल। आते हैं अब crypt British pound positive zone में है और यूरो भी पॉजिटिव जोन में है ऑफ कोर्स। क्रिप्टोस को देखते हैं। यह है क्रिप्टो और यह है कल के लेवल 21,750 का सब रेजिस्टेंस है हमारा, उसके ऊपर तकरीबन एक हज़ार डॉलर तक ऊपर चला गया था बिटकॉइन। अभी फ़िलहाल 22,220 के आसपास चल रहा है। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देख लेते हैं क्या क्या है। आज का सपोर्ट है बिटकॉइन के अंदर 21,300 डॉलर का। इसके नीचे जाता है तो बिटकॉइन वीक जोन में चला जाएगा। 21,300 के नीचे 20,500 और 20,000 तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है आज का तेईस हज़ार पचास डॉलर का। ट्रेंड आपको पता ही है क्या है, ट्रेंड है फिलहाल पॉजिटिव। एक अच्छी रिकवरी आई है क्रिप्टो करेंसीज में, स्पेशली एथेरियम में तो बहुत ही अच्छी रिकवरी आई है। अगर आप देखोगे अपने लोएस्ट पॉइंट से तकरीबन 50% तक ऊपर चला गया। 1510 का कल रेजिस्टेंस है हमारा और तकरीबन 1630 के हाइस बनाए। आज का सपोर्ट है 1450 डॉलर का। इसके नीचे अगर जाता है और सस्टेन करता है तो 1300 डॉलर तक जा सकता है और ट्रेंड भी वीक हो सकता है। रेजिस्टेंस है आज का 1610 डॉलर का। ट्रेंड है फिलहाल पॉजिटिव, तो रखिएगा ख्याल। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। पेड सिग्नल्स की जानकारी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। forex और कॉमेक्स के सिग्नल्स मैं व्हाट्सएप पे देता हूँ, नंबर डिस्क्रिप्शन में है। mcx के सिग्नल्स मैं रिगी पे देता हूँ, रिगी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, उस पर मेरा चैनल है, आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी कोई भी डेटा, कोई भी लाइव मार्केट के अपडेट्स के लिए आप Telegram और Twitter पे फॉलो कीजिए। सारे के सारे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।